दोस्तों अगर कल 2-4 मिनट में प्रॉफिट बनाना चाते हैं जैसे कि मैं आपको बताता रहता हूँ केवल देखेगा मार्केट ओपन होने से पहले बता देता हूँ कि 15 मिनट में मैं ट्रेड डन कर दूँगा और अप्रेंड बोला था जस देखेए आपके सामने ये उपन प्राइस है आप देख सकते हो ये हाई है और ये जस देड़ मिनट हुए है मार्केट ओपन हो ए ट्रेंड बोला था अप्रेंड का प्रॉफिट हो चुका है कल मिस्त नहीं करना चाते हैं जॉइन कर लीजिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और आज रात को अमेरिका से इतनी बड़ी अप्डेट होने आ लिए है कि 500 से 1000 पॉइंट अगर डो जोन्स हिल जाए तो भी आपको देखेगा यहीं पर पता चलेगा क्योंकि रात में अप्डेट आएगी तब यूट्यूब चैनल पे नहीं प्रोवाइट कर पाऊंगा यह वीडियो तो जाके जॉइन कर लीजेगा अप्डेट के आने वाली है आपको पता है CPI इंफ्लेशन का डेटा आया तो आपको मैं यह बताना चाहता हूँ कि अब आज रात को कितने बज़े देखेगा डेटा आएगा लेकिन जो डेटा आने वाला है उससे सीधा इंवेस्टर को इंपाक्ट पड़ने वाला है चुकि पूरा का पूरा अमेरिका उससे ही लेगा यूएस इंफलेशन के नंबर आने वाले है 14 मार्च यानि कि आज विच इस मोर इंपोर्टेंट फॉर दा फेड विफोर टेकिं डिसीजन ओन इंटरस्ट रेट इन नेक्स पॉलिसी मीटिंग ओन मार्च 22 तो आप सभी को पता है कि मार्च 22 फेड आएगा जो कि अगला हफ्ता है अगले हफ्ते का सबसे बड़ा इवेंट है और आपको पता है पूरे यूएस में पैनिक फॉल है चुकि एस वीबी बैंक क्राइसिस हो चुका है तो उस पॉइंट ओफ यूज से फेड से दो एक्सपेक्टेशन की जारी है कि एक तो वो अगला रेट हाइक ना करें करें तो इतना नॉमिनल करें जो ना के बराबर हो सेकेंड चीज क्या है कि इस पैनिक सिचुएशन में एक और पैनिक अमेरिका जहिल नहीं सकता तो अगर इंफेशन के नंबर कूल आफ होके आएंगे तो इस बात की एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएगी कॉंटिन्यू अपने स्टेट्पेंट में बोलना है कि हम लोग देखेगा हायर जाएंगे पोटेंशल एग्रेसिव पॉलिसी टाइटनिंग करेंगे बट उसका नतीजा क्या हुआ उनके दो बैंक फॉलो गए उनके यहाँ पैनिक हो गया उनके बैंकिंग सिस्टम को देखेगा मजबूत बनाने के लिए रास्टपती को खुद सामने आना पड़ा तो इतना जादा देखेगा सिचुएशन गंभीर हो चुकी है क्योंकि आपको पता है कि यह कोई छोटी बात नहीं है और आपको पता है जैसे ही नंबर्स आते हैं तो तुरंद इंपाक्ट पड़ता है डॉलर इंडेक्स पे तो यह डॉलर इंडेक्स आज का इंडिकेटर रहेगा आपका रात के बारा से एक बज़े के बीच में अगर इसमें सड़न जम्प आ जाता है तो आपको पता है पहले ही से आ जाते हैं तो आप FXX पे जाके चेक आउट कर सकते हैं कि यह माना जा रहा है कि जो प्राइस इंडेक्स है यानि कि जो पूरा फैप का इंफलेशन है वो डिकलाइन होके आएगा 6% या उससे कम पे और आपको पता है कि अगर वो डिकलाइन होके उपिनियन्स में आता है तो कुछ आस पास ही डेटा देखने हो बलता है 90% डेटा देखीगा मैच होता है बहुत कमी ऐसे केसे होते हैं 10% कि जब आपने कुछ एक्सपेट किया हो वो ना हुआ हो तो अगर डेटा देखीगा कम हो क्या आता है फरवरी का according to the economist poll according to the opinion poll according to the study and research तो ये कम से कम एक राहत की ख़वर होगी और तुरंट डो जोंस इस पे react करेगा तुरंट reaction देगा बड़ा reaction देगा और कल हमारे market में भी reaction देखने मिलेगा तो core CPI is forecast to edge lower to 5.5% year on year February from January 5.6% तो अगर आप देखेंगे hot US CPI is critical to initiating a turn around in a US dollar against the major rivals तो अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे अभी केवल CPI inflation एक बहुत बड़ा turn around है सभी के लिए the consumer देखेगा price index data release for February published by the US Bureau of Labor Statistics is scheduled for March 14 तो आप समझ सकते हैं यह आचुका है 12.12 GMT time के साब से आएगा the US dollar index has entered into a downtrend spiral following the latest mixed US labor market report तो आपको बता है कि यहाँ पे banking stress के कारण labor market के stress के कारण dollar index में थोड़ा सा panic fall आया है जिस कारण से America के futures अगर आप देखेंगे DAO futures लगातार दो दिनों से यानि कि Monday को भी लगातार वो green रहा है जो तक हमारा market open रहा है और Tuesday को भी वो लगातार green में रहा है तो आप देख सकते हैं कि इससे बहुत बड़ा impact पड़ेगा FED के अगले meeting पर क्योंकि यहाँ पे अगर data कम होके आ जाता है तो रेलाक्स कर देगा अमेरिका को और अगर आप देखेंगे United States Inflation Report will be the last high impact economic data that will published before 22 March Fed meeting तो अगर आप देखेंगे इस पे Fed की तुरंद निगाए है Fed तुरंद इससे अपना calculation लगा लेगा कि उसे किस तरीके से अपनी policy में decision लेने है तो उन सब चीजों का impact आपको पता है बाजार पे पड़ेगा तो आप देख सकते हैं what to expect in our next CPI data तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कम होने के chances लग रहे हैं which is exclude volatile food energy prices is also expect as to that lower 5.5% from 5.6% तो अगर आप देखेंगे इस तरीके से data आता जिस तरीके से expect किया जा रहा है तो अगर आप देखेंगे वो बाजार के लिए अच्छी बात होगी बाजार उस पर react करेगा बाजार totally oversold category में है तो आपको पता है कि यह market के लिए plus point हो सकता है लेक्सी क्या होता है जो भी होगा मैं बताऊंगा आपको telegram channel पे miss मत करिएगा description में link मिल जाएगा thank you so much